हेलो एवरिवन मैं सदफ हाजर हुए एक नहीं वीडियो के साथ आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे धन्य को ग्राइंड करके स्टोर करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी यह मैंने लिया है खड़ा धन्या और इसको धीमी आज पर पैन चड़ाएंगे उसके बाद हम जितना हमको धन्या पीसना है हम पैन में डाल देंगे जिसे मैंने यहां पर लिया है 500 ग्राम धन्या मैं पूरा एक सा स्टोर करके नहीं रखती हूँ जब भी मुझे जरुवत होती है 250 ग्राम में लेक के अच्छे से उसको रोस्ट कर लेना है बिल्कुल लाइट रोस्ट करना है जिससे यह बहुत अच्छी तरीके से दिरे से चल लोस्ट कर आए मैं हुआ है Gan Daug अची तरीके से लोस्ट हो जाएं जोए बिल्कुल इसी तरीके से होना चाहिए बहुत जाधा होगी तो धनिया खराब हो जाएगा उसका जाय का टेस्ट खराब हो जाएगा अब हम एक प्लेट में निकाल के इसको ठंडा होने देंगे अच्छे से फैला दीजे जब हमारी धन्या अच्छे से ठंडी हो जाए तब मिकसर में डाल लिए और अच्छे से ग्राइन करिए यह धन्या मतलब जब हम इसको रोश्ट करते हैं तो यह बहुत अच्छी के तरीके से घ्राइन हो जाती है घंबारी हो जाती है वैसे जो हम लोग मार्केट से धन्या लाते हैं उसका खाना बना कर देखिए और एक बार इसका खाना बना कर देखिएगा आपको अपने आप फर्क समझ में आ जाएगा कि जो देशी होता है ना वो सच में सब्बैतरी होता है एक बार मैंने जब मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बर मैंने धन्या खतम हो गी थी घर में तो मैंने सुचा चलो खड़ा धन्या है इसको पीस के ही चलो बना लेते हैं तो जो पीस के मैंने सालन कौन सा बनाया था याद आया निमोना निमोना बनाया था मैं क्या बताओ इतना जबर्दस निमोना बना था वाई सब बोड़ रहे थे कि मतलब क्या अलग डाला फ्यार बनाया कैसे बनाया मतलब इतना जायकेदार कैसे हो गया मतलब कैसे बन गया बह वो हिट है तो हमारा ग्राइंड हो गया हमने बोटल में डाल के अच्छे से स्टोर कर लिया तो आप भी ऐसे ही बनाईए खिलाईए माइन ब्लोईंग आउटस्टेंडिंग वीडियो थांक यू जो मच